नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। याद कीजिए साल 2014 का चुनावी प्रचार, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। लेकिन इससे बिल्कुल उलट स्थिति है। अभी हाल फिलहाल की स्थिति यह है कि खुदरा महंगाई की दर दिसंबर 2019 में जोरदार तेजी के साथ 7.35 प्रतिशत के स्तर के पार कर चुकी है। छह फीसदी का आंकड़ा पार करने के साथ खुदरा महंगाई भारतीय रिजर्व बैंक के चार प्रतिशत के संतोषजनक मानक को पार कर चुकी है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता। तो सरकारी आंकड़ों के मुताबिक दिसंबर 2019 में खुदरा महंगाई तेजी से बढ़कर 7.35 प्रतिशत पहुंच गई, जबकि खुदरा महंगाई यानी कि रिटेल प्राइस इंडेक्स नवंबर 2019 में 5.54 प्रतिशत थी और दिसंबर यानी कि एक साल पहले वही खुदरा महंगाई 2.11 प्रतिशत थी। इसको पूरा स्पष्ट करते हुए आप ये बताइए, खुदरा महंगाई दर होती क्या है और ये स्थिति बता क्या रही है?
देखिए, खुदरा महंगाई का जो सूचकांक होते हैं, जो अंग्रेजी के बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, यानी कि उपभोक्ता के लिए जो आप बाजार में जाके और जो पैसा देते हैं, और जो थोक मूल्य सूचकांक है, जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है, वो जो व्यापारी जिस रेट में खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, तो हमारे लिए और आम आदमियों के लिए, आम जनता के लिए, आम नागरिक के लिए ये सीपीआई यानी कि उपभोक्ता के लिए जो सूचकांक है, यही महत्वपूर्ण है। सबसे ज्यादा जो चिंता का विषय है, जो भारत सरकार का जो आंकड़ा है कि ये जो हम आप बता रहे हैं ना कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सात दशमलव पैंतीस फीसदी बढ़ा, इसमें हम अगर खाद्यान्न का चीज देखेंगे इससे दुगना बढ़ा, चौदह से चौदह फीसदी से भी ज्यादा, चौदह दशमलव बारह।
हम्म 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 चौदह दशमलव एक दो फीसदी।
और, और, और भी चिंता का विषय है, ये सारे जो खाद्यान्न के बहुत सारे आइटम हैं, इसमें सब्जी की कीमत साठ फीसदी बढ़ा।
हम्म
आप दाल का कीमत देखिए पंद्रह फीसदी से भी ज्यादा बढ़ा। मछली मांस दस फीसदी के आसपास, नौ दशमलव पाँच सात फीसदी। अंडा नौ फीसदी के आसपास, आठ दशमलव सात नौ फीसदी। दूध, ये सारे आप देख रहे हैं कि रेट बढ़ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है? इसका असर पड़ रहा है गरीब लोगों के ऊपर। क्यों गरीब, एक जो गरीब कमजोर हिस्से के जो समाज के सबसे कमजोर लोग हैं, उनके लिए वो जो भी आय करते हैं, इसके एक बहुत बड़ा हिस्सा खाद्यान्न के ऊपर जाते हैं। तो जब खाद्यान्न का दाम बढ़ जाता है, इन लोग के ऊपर सबसे ज्यादा असर पड़ता है। एक तो आपका बेरोजगारी का समस्या है, <coughs> साथ साथ आपका वेतन नहीं बढ़ रहे हैं और एक और चीज़ इसका असर पड़ता है, अमीर और गरीब के बीच जो दुराई होता है ये भी बढ़ जाते हैं। आज जो सबसे बड़ा जो चिंता का विषय है कि आपका अर्थव्यवस्था में एक मंदी आए हैं। आप अर्थव्यवस्था जिस रफ्तार से बढ़ रहे थे नहीं बढ़ रहे थे और साथ साथ महंगाई का मार आ गया। एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ इस विषय के ऊपर। एक साल पहले आप कह रहे थे अरे स्थिति तो बहुत ही अच्छा है, सब कुछ का उत्पादन बढ़ रहा है, दाल का उत्पादन उत्पादन बढ़ रहा है, गेहूं चावल का, आपका गन्ने का, सारी चीज़ों का उत्पादन बढ़ रहे थे।
कृषि उत्पादन बढ़ रहा है।
और बहुत बार आप कह रहे थे कि महंगाई तो भूल जाइए, इसका दाम कम हो गया था। और ऐसे लोग कह रहे थे कि भाई भारतवर्ष में ज़्यादा है, हमारा जो सप्लाई जो है और हमारे जो मांग है इसमें गैप है, तो भारतवर्ष से ये खाद्यान्न की चीज़ हमें निर्यात भी करना चाहिए। फिर क्या हुआ देखिए, दो साल लगातार आपका बारिश खराब हुई। जिस समय बारिश होना था नहीं बारिश हुई। मतलब जब आप फसल आप वो आप चाष कर रहे तो वहाँ जाके अगर आपका बारिश अचानक होता है तो आपका सारे जो फसल है वो सड़ जाता है। तो आप मानसून के ऊपर एक और दूसरी बात है कि आपने सोचा था कि हमारे पास बहुत है, नहीं है। एक चीज़ जो सरकार बताने नहीं चाह रहे यह है नोटबंदी। अभी तीन साल से ज़्यादा हो गया नोटबंदी, मगर इनके असर अभी भी लोगों के ऊपर पड़ रहे।
अभी तक है।
किसके ऊपर? किसान के ऊपर, किसानों के ऊपर। और जो व्यापारी हैं, जो दुकानदार है, जो छोटे व्यापारी है, इन इन लोग ज़्यादा से ज़्यादा कैश में इनका लेन देन होते। तो ये सारे कारण के लिए हम देख रहे हैं कि दाम बढ़ रहे हैं। और आखिरी एक कारण मैं बता रहा हूँ, अब हम देख रहे हैं कि कच्चे तेल का दाम भी बढ़ रहे हैं। और जब कच्चे तेल का कीमत बढ़ते हैं, क्योंकि भारतवर्ष हम आयात करते हैं कच्चे तेल विदेश से, अस्सी फीसदी से भी ज़्यादा हम विदेश से आयात करते हैं, तो जब कच्चे तेल का कीमत बढ़ रहा है, बहुत कारण के लिए आप जानते हैं आज अमेरिका और ईरान के बीच एक संघर्ष होने का एक बड़ा बड़ा संभावना है, कच्चे तेल का कीमत बढ़ गया, तो इसके असर पड़ रहे, आपका पेट्रोल का दाम बढ़ते हैं, डीजल का दाम बढ़ता है। और डीजल का दाम दाम जब बढ़ते हैं, समझ लीजिए यातायात का खर्च बढ़ जाता है, सारी चीज़ जो एक जगह से दूसरी जगह आप ले जाते हैं, सारे खर्च बढ़ गया। तो ये सारे कारण के लिए एक आपने कहा कि हमसे हमारे पास बहुत ज़्यादा है खाद्यान्न, एक साल के बाद पूरा स्थिति बदल गया।
अमूमन ये समझा जाता है कि जैसे प्याज का दाम बढ़ गया, आलू का दाम बढ़ गया, अंडा का दाम बढ़ गया, दाल का दाम बढ़ गया, तो जो इसको उत्पादन करने वाले किसान हैं उनके पास पैसा आएगा। क्या ऐसा होता है?
नहीं होता है। दुख का बात है, जो किसान है जब दाम कम हो जाता है उनके ऊपर असर पड़ जाता है, मगर जब दाम बढ़ जाता है क्या करते हैं सरकार? विदेश से आयात करते हैं। जिस तरह से आज प्याज आयात किया वो तो अलग कहानी है, एकदम जो कहते हैं एकदम मिसमैनेजमेंट हुआ। आप विदेश से आप प्याज लिया, देर करके आया है हमारे देश में, बहुत इसका दाम बहुत है, फिर उसके बाद राज्य सरकार लेने के लिए तैयार नहीं है। आप कह रहे हैं अभी हम और किसी देश को अब आयात करने के बाद निर्यात करेंगे, तो जिस तरह से प्रबंधन होना चाहिए था, मैनेजमेंट ऑफ सप्लाईज ठीक तरह से नहीं हुई है। और आपने जो सवाल उठाया ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्यों नहीं जब दाम बढ़ जाता है तो किसान का क्यों नहीं फायदा मिलता? क्योंकि बीच में जो बिचौली है, जो व्यापारी है, इन लोग पैसा कमा लेते हैं।
बिचौलिए,
तो ये आज का कहानी नहीं है, ये बहुत दशक से चल रहा है। मगर दुख का बात है कि बड़े बड़े बात सरकार ने किया, मगर ये इस तरह से अभी भी हमारा अर्थव्यवस्था चल रहा है।
वितरण जो प्रणाली है वो अभी तंदुरुस्त नहीं है। एक और बात, एक और आंकड़ा है जो बहुत ही चौंकाने वाला है कि अक्टूबर के महीने में जो होलसेल इंडेक्स था वो 40 महीने के लोवेस्ट पॉइंट पे था, जीरो दशमलव एक छह फीसदी, और जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है दिसंबर में जाकर के संतोषजनक स्तर को भी पार करके सात दशमलव तीन पाँच हो जा रहा है। ये कंट्राडिक्शन थोड़ा बताएंगे।
ये ये बहुत ही आश्चर्य बात है, बहुत लोग आश्चर्य हो गए क्यों आपका थोक मूल्य सूचकांक कम है और उपभोक्ता को ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है। एक तो है सरकारी आंकड़ा के ऊपर जो विश्वसनीयता है, इसके ऊपर बहुत सारे प्रश्न चिन्ह हैं, मगर ऐसा हो सकता है कि आपका जो होलसेल लेवल में जो थोक में जो खरीद रहे बेच रहे हैं वहाँ पे ज़्यादा बदलाव नहीं आया, मगर इन्हीं लोग ने ज़्यादा दाम में लोगों को उपभोक्ता, तो आप जब बाजार में जाते हैं प्याज खरीदने के लिए, टमाटर खरीदने के लिए, सब्जी खरीदने के लिए, आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है और इसका फ़ायदा हमारे जो बिचौली है, जो बड़े बड़े व्यापारी है, उनको मिल रहा है।
हम्म, वही मंदी को दिखा रहा है। एक और चीज़ है, महंगाई बहुत जल्दी राजनीति का मुद्दा बन जाती है, तो क्या आपको लगता है राजनीति का मुद्दा बनेगी वो वोट पैदा करने वाली मुद्दा मशीन?
देखिए अभी समय बताएंगे तो जिस समय 10 साल यूपीए का सरकार चल रहे थे कांग्रेस में, उस समय तो भारतीय जनता पार्टी हर रोज कहते थे कि महंगाई का मार आया है, आम आदमी कितने इसके ऊपर असर पड़ रहा है, गरीब के ऊपर असर पड़ रहा है। आज वही कहानी हो गया। तो सरकार पता नहीं और, और कोई ये एनआरसी, सीआर, सीएए, एनपीआर के बात करके 370 राम मंदिर ये सब बात करके कि लोगों का दृष्टि और कहीं ले जाएंगे या नहीं ले जाएंगे।
इसमें
मेरा समझ है एक दिन ना एक दिन कब होगा, जल्दी होगा पता नहीं। ये हमारे जो युवाओं हैं जो सड़क में आज निकल गए हैं, जो आंदोलन कर रहे हैं, उनको भी मालूम है कि हमारे सामने जो भविष्य हम देख रहे हैं, हमारे कहाँ पे हैं हम लोग, हमारा नौकरी कहाँ से आएगा, हमारा आय कहाँ से आएगा, हमारा वेतन कितना आएगा। और ऐसा की स्थिति है जिसको वेतन मिल रहे हैं वो देख रहे हैं सचमुच हमारा वेतन कम होते जा रहे हैं क्योंकि हमारा खाद्यान्न के ऊपर ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है। और जो बात मैंने पहले भी किया, मैं दोबारा बताना चाहता हूँ, इसके अस, इनके असर गरीब लोग के ऊपर सबसे ज़्यादा पड़ा और पड़ रहे हैं। और साथ साथ हमारे देश में अमीर और गरीब के बीच जो दुराई है ये भी बढ़ रहे हैं।
आपसे अंतिम सवाल, महंगाई सबसे उच्चतम स्तर पर है, बेरोजगारी सबसे उच्चतम स्तर पर है, मंदी की स्थिति सबसे आप देख ही रहे हैं, आर्थिक विकास की जो दर है वो साढ़े चार फीसदी पर पहुंच गई है। इन सारे चीज़ों को आप जोड़ लें और अर्थव्यवस्था भारत की, जिसकी कहा जाता है कि विश्व गुरु बनाने के चक्कर में और क्या-क्या फलाने ढिमकाने कहा जाता है, तो क्या आपको लगता है अर्थव्यवस्था इससे बाहर निकल पाएगी?
ये सवाल का जवाब अभी देना मुश्किल है, भविष्यवाणी करना भी मुश्किल है, कितना दिन ये मंदी का दौर चलेगा ये कहना मुश्किल है। मगर जो एक चीज़ मैंने पहले बताया दोबारा बताना चाहता हूँ, सरकार का आंकड़ा के ऊपर जो विश्वसनीयता है लोगों का बहुत कम हो गया, क्योंकि जो अरविंद सुब्रमण्यम जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे, वित्त मंत्रालय में भारत सरकार के जो मुख्य आर्थिक सलाहकार थे, वो इस्तीफा देने के बाद कुछ महीनों के बाद कहा कि हमारा जो जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है, जो सकल घरेलू उत्पाद जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, ये हम ढाई फीसदी बढ़ा के दिखा रहे हैं। तो अगर सरकार कह रहे हैं साढ़े चार फीसदी, तो इसका मतलब है सचमुच दो फीसदी। और अगर अर्थशास्त्री अरुण कुमार जैसे व्यक्ति है, वो कहा कि जो असंगठित क्षेत्र है, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, जिसका उत्पादन भारतवर्ष का पूरा अर्थव्यवस्था में जीडीपी के आधा के आसपास है, और अभी भी नब्बे फीसदी लोग हमारे देश में ये असंगठित क्षेत्र में हैं, जो सड़क में सब्जी बेच रहे हैं, जिसके पास रेगुलर आपका वेतन नहीं मिल रहा है, इनका जो आंकड़ा है हम अनुमान करते हैं हर चार साल के बाद एक समीक्षा होता है, उसके बाद मालूम पड़ता है कि ये कितना कितना बड़ा नहीं बड़ा। तो ऐसा हो सकता है कि आप दिखाने के लिए कह रहे हैं कि हमारा अर्थव्यवस्था, हमारा जीडीपी साढ़े चार फीसदी बढ़ रहे हैं, सचमुच शायद हम नहीं बढ़ रहे हैं, एक तरह से रिसेशन जो कहेंगे उस स्थिति में है। और यही सबसे दुख का बात है। और क्योंकि मैं बता रहा हूँ, बिजली का मांग सबसे कम हो गया, कैसे हो सकता है? हमारे देश में तो लोगों का बिजली का जो सप्लाई है और इसका जो मांग है, इसमें तो हम हर समय गैप था। आज हम देख रहे हैं कि जिस बिजली का मांग भी कम हो गया, जिस रफ्तार से बढ़ रहे थे पिछले दस साल, बारह साल, बीस साल, आज सबसे कम हो गया। तो इसका मतलब है कि अर्थव्यवस्था अच्छी नहीं है, एक संकट के समय जा रहे हैं। और पहला फरवरी जब Nirmala Sitharaman जी जो आम बजट पेश करेंगे लोकसभा में, मुझे पता नहीं है क्या जादू का छड़ी उनके पास है कि नहीं। इस स्थिति से हमको बाहर आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके असर गरीब लोग के ऊपर सबसे ज़्यादा पड़ रहे हैं, युवाओं के ऊपर पड़ रहे हैं।
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। अर्थव्यवस्था को मापने वाले पैमाने घनचक्कर में हैं। क्या ये सीएए एनआरसी से बाहर निकल पाएंगे? देखने वाली बात होगी। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.